प्यारे दर्शकगण, Hindi Sahitya Mauritius Ka नामक कार्यक्रम में आप सभी का हम स्वागत करते हैं। 12 मार्च को हम स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं। अभी हाल में ही हमने मनाया स्वतंत्रता दिवस। बात करेंगे 1968, उस समय से लेकर आज तक 2023 तक 55 साल बीत चुके हैं। 55 साल मतलब 55 साल संघर्ष के, 55 साल विकास के, और उसका फल आज हम देख पा रहे हैं कि मॉरिशस जैसे हिंद महासागर का छोटा देश है, लेकिन पूरी दुनिया में सुप्रसिद्ध है, चाहे आर्थिक क्षेत्र में हो या फिर सांसारिक या फिर सांस्कृतिक या फिर धार्मिक या फिर अन्य क्षेत्र में हो, मॉरिशस हमेशा आगे बढ़ता जा रहा है। हिंदी साहित्य नामक कार्यक्रम है, तो चलिए साहित्य की दृष्टि से हम देश के विकास को देखते हैं। आज के हमारे स्टूडियो में आए हैं युवा वर्ग के साहित्यकार, कवि, आप है अरविंद निकेत सिंह, आप हिंदी एजुकेटर है M G S S Nouvelle France से। वशिष्ठ जमन, आप भी हिंदी एजुकेटर है श्रीमती इंदिरा गांधी स्टेट कॉलेज से। और सहलील तुपासी जी, आप बेलिया एस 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 के हिंदी एजुकेटर। तीनों को नमस्ते, स्वागत है आप।
नमस्ते।
जब हम स्वतंत्रता दिवस के बारे में बात करते हैं तो सबसे पहला प्रश्न यह आता है, हम जानना चाहेंगे युवा वर्ग से, आप लोगों से, कि अरविंद जी, आपके लिए यह दिन क्या मान्यता रखता है?
अ, रितेश जी, सबसे पहले मैं आपका धन्यवाद करना चाहूँगा कि इस मंच पर आने का आपने एक सुनहरा अवसर दिया है। अब आपके प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। आपने कहा कि स्वतंत्रता मेरे लिए क्या है। मैं कहूँगा कि स्वतंत्रता मेरे लिए एक ज़िम्मेदारी है, एक ऐसी ज़िम्मेदारी जो हमारे पूर्वज बहुत संघर्षों के बाद उन्होंने हमारे हाथों में एक धरोहर के रूप में हमको दिया है और हमें यह ज़िम्मेदारी दी है कि हम इसको आगे बढ़ाएं, विकास करें और आने वाली पीढ़ियों को अ, एक एक ऐसी ऐसी राह दें कि वे भी इस इस धरोहर को बहुत ही दूर तक ले जाएं।
आपके कहने का अर्थ यह है कि स्वतंत्रता जो है एक उत्तरदायित्व है, एक जिम्मेदारी है।
जी।
वशिष्ठ जी, आपकी परिभाषा में स्वतंत्रता दिवस क्या है?
जी, मैं काफ़ी सहमत हूँ अरविंद जी से। स्वतंत्रता अपने आप में एक ज़िम्मेदारी है।
अ, उसके अलावा मुझे लगता है अपनी अस्मिता या अपनी पहचान बनाने का जो पहला मानदंड है वो है स्वतंत्रता। हम स्वतंत्र होकर चुनाव कर सकते हैं कि हम अपने जीवन में किन चीज़ों को अपनाना चाहते हैं और किन को त्यागना चाहते हैं। कई बार लोगों को लगता है कि स्वतंत्र होने का मतलब है कि हम कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन वास्तव में हम कुछ भी नहीं कर सकते हैं। हम मॉरिशस में रह रहे हैं, बहुसांस्कृतिक देश है, कई ऐसी चीज़ों को ध्यान में रखकर हम व्यवहार करते हैं। वही बात लागू होता है किसी और, और देश के लिए। हर देश का अपना एक संविधान होता है और हमें उसका पालन करना पड़ता है, लेकिन हम चुनाव कर सकते हैं कि अपने जीवन में किन चीज़ों को अपनाएं और किन चीज़ों को का त्याग करें।
यानी कि आपके कहने का अर्थ यह है कि हम अपने देश के लिए क्या कर सकते हैं, क्या नहीं करना चाहिए और क्या करना चाहिए, एक मापदंड की तरह है जैसे आपने कहा। वही प्रश्न शैलेश जी आपसे, स्वतंत्रता आपके लिए क्या है?
रितेश जी, मेरे लिए स्वतंत्रता एक भाव है, एक भावना है जिसके साथ हर प्राणी जन्म लेता है, क्योंकि जन्म लेते समय हम सभी स्वतंत्र होते हैं। किंतु यदि किसी देश के परिप्रेक्ष्य में हम लोग स्वतंत्रता की बात करते हैं तो उसके पीछे अवश्य ही संघर्ष होता है। कोई कारण हुआ होगा जिससे कि वे अपने आप को परतंत्र समझने लगे, तभी जाकर वे स्वतंत्र होना चाहे होंगे। तो इस प्रकार से स्वतंत्रता एक भावना है जिसकी ललक सभी में होती है।
स्वतंत्रता हर मनुष्य का जन्मसिद्ध अधिकार है। वही अधिकार के बारे में आज हम बात कर रहे हैं। स्वतंत्रता दिवस 12 मार्च को हम स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं। अभी हाल में हमने मनाया और ये गौरव की बात है, ये एक प्राइड की बात है हर देशवासियों के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। स्वतंत्रता के बारे में हम बात कर रहे हैं तो अवश्य हम इतिहास को याद करते हैं, क्योंकि स्वतंत्रता के पीछे एक संघर्ष है, एक आंदोलन है, एक त्याग है, बलिदान है, आगे बढ़ने के लिए एक जिद है। तो वशिष्ठ जी, हमें याद है कि 2 नवंबर को एक बहुत ही खास दिन है जब हम अपने पूर्वज को याद करते हैं, जब पहली बार के लिए 1834 में वे लोग आए थे इस अनजान देश में और वहाँ से यह संघर्ष शुरू हुआ, तब जाके स्वतंत्रता आंदोलन का रूप लिया। आपने एक बहुत ही सुंदर गीत की रचना की थी, इस गीत के बारे में बताइए।
रितेश जी, उस गीत में जो सबसे महत्वपूर्ण बात थी वो थी हमारे पूर्वजों का संघर्ष। आपने इस शब्द का प्रयोग किया है, मुझे बहुत अच्छा लगा, क्योंकि आज जो हम हैं स्वतंत्र हैं, उस स्वतंत्रता की प्राप्ति का संघर्ष उसी दिन शुरू हो गया था जब हमारे पूर्वज अपने मातृभूमि को छोड़कर जहाज़ में बैठे थे यहाँ पर आने के लिए।
उस गीत में आ, मैंने ये बताने का प्रयत्न किया है कि वहाँ से निकलते समय निकलने से यहाँ आने तक उनका सफ़र कैसा था। उदाहरण के लिए अगर आप कल्पना करना चाहें तो आपके दिमाग में अवश्य ये आएगा कि जब वह लोग निकले वहाँ से तो कैसे निकले होंगे। अपने गांव की थोड़ी सी मिट्टी लेकर, अपने साथ अपनी अपने भगवत गीता रामचरितमानस को लेकर, अपने बड़े लोगों का आशीर्वाद लेकर, इस प्रकार वहाँ से निकले होंगे इस आशा में कि यहाँ पर उनका जीवन अधिक सुखमय होगा। लेकिन जहाज़ में ही हम देखते हैं कि कई लोगों की मृत्यु हो जाती है, उनके शव को लेकर जहाज़ से, से पानी में फेंक दिया जाता है। तो उस संघर्ष के बाद भी जब वे यहाँ पर पहुँचे तो यहाँ पर जीवन उतना आसान नहीं था, यहाँ पर भी वो संघर्ष जारी रहा। तो उस निकलने से यहाँ तक पहुँचने तक वो गीत खासकर उस पर था।
तो आप इस गीत के बारे में बात कर रहे हैं तो ज़रूर हम इसी गीत की दो लाइन या फिर आप गा के सुनाना चाहेंगे या फिर बोल के सुनाना चाहेंगे, हम सुनने के लिए तैयार हैं।
जी, मैं पढ़ के सुनाता हूँ। दो पहली जो पंक्ति है, बैठल जहाजवा में विदा लेके माई से, चलेला सपूत नवा दुनिया बसाई की। इन दो लाइनों में ही ये हमको पता चल जाता है कि किस दुख से वे अपने देश को छोड़ रहे हैं, लेकिन उनमें ये आशा है कि आगे उनका जीवन सुखमय होगा और ये इस सुख की प्राप्ति के लिए उन्हें कितना संघर्ष करना पड़ा।
वशिष्ठ जी, लगे हाथ एक और प्रश्न मन में उभर रहा है कि अगर कोई साहित्यकार, कोई कवि किसी भी रचना को रच रहे हैं तो उस रचना की गहराई तक जाना बहुत ही ज़रूरी होता है, उस परिस्थिति को महसूस करना बहुत ही ज़रूरी होता है। आप एक युवा कवि हैं तो आप ज़रूर उस उन परिस्थितियों से नहीं गुजरे हैं, तो आप किस तरह से वही भाव को अपने हृदय में शब्दों के साथ उतार रहे हैं?
बहुत अच्छा प्रश्न है। ए, हाँ, ये सच है कि मैंने इतना संघर्ष नहीं देखा है, लेकिन बचपन में बहुत समय दादाजी के साथ बिताया। वे हमेशा हमें कुछ ना कुछ सुनाते थे कि उनके पिताजी, उनके दादाजी कैसे थे, उन्होंने क्या किया। और जो मैंने बात उनमें देखी, वो संघर्ष करने की क्षमता जो उनमें थी, जो उन्होंने अपने दा, बाप दादा से शायद विरासत में प्राप्त की होगी इस क्षमता को। वे रोज़ काम पर जाते थे, खेत में दिन सुबह सूरज उगने से पहले शाम को आते थे और मैंने कई बार उनको खेत में देखा है। वो केवल थोड़ा सा भात लेकर एक प्याज और एक मिर्च जो तोड़ी होगी उसी खेत में वो खा लेते थे और उनका दिन गुजर जाता था। तो उस संघर्ष के द्वारा मुझे उस भाव का थोड़ा सा अनुभव होता था।
ये बहुत ही ज़रूरी बात आपने कही है। अपने जनता को ये मैं कहना ज़रूर अवश्य कहना चाहूँगा कि आप लोग भी जब भी समय मिले तो अपने बड़ों के साथ थोड़ा सा समय ज़रूर बिताइएगा। उन लोगों के संघर्ष कैसे थे, उन लोगों के दिन कैसे, इतिहास कैसा था, इसके बारे में ज़रूर जानेगा। खासतौर पे 12 मार्च के अवसर पर आइए हम मॉरिशस के इतिहास में थोड़े से आपको ले चलते हैं। अरविंद निकेत सिंह, आप हिंदी एजुकेटर हैं, बच्चों के साथ आप काम करते हैं, बच्चों को पढ़ाते हैं हिंदी। हिंदी पाठ्यक्रम में अवश्य हमारे स्वतंत्रता पर ज़रूर अनेक रचनाएं होगी, चाहे कविता के रूप में हो, कहानी के रूप में हो या फिर उपन्यास के रूप में हो। तो हिंदी पाठ्यक्रम के बारे में थोड़ा सा बताइए जहाँ पे स्वतंत्रता का वर्णन हुआ है।
इसके बारे में मैं यदि यदि ग्रेड सेवन के बारे में बताऊं तो आप देखेंगे कि ग्रेड सेवन से ही धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा कुछ न कुछ जोड़ा गया है जो इतिहास पर आधारित है। जब और जब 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 आप ग्रेड इलेवन में आते हैं तो हिंदी साहित्य हमारे पाठ्यक्रम में है, जिसमें मॉरिशस के कई कवियों की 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 कविताएं उसमें शामिल हैं। एचएससी पर एचएससी में टूटा पहिया हमारे महान अभिमन अभिमन्यु अनंत जी के, के की कहानी है, जो टूटा पहिया जो पूर्णतः आरंभ ही स्वतंत्रता दिवस में जो बदलाव आए हैं, के बाद जो बदलाव आए हैं, उस पर चर्चा होती है। यदि आप अनुमति दें तो चिंतामणि जी की ये यह पुस्तक है, पुस्तिका है हिंदी पद्य पराग, जो जिसका उन्होंने संपादन किया था। इसमें उन्होंने सोमदत्त बखोरी जी की कविता मॉरिशस की सृष्टि, यह कविता इसमें जोड़ जोड़ा है। यदि आप अनुमति दें तो मैं कुछ पंक्तियाँ।
ज़रूर ज़रूर।
तो सारे जग को छोड़ पीछे, सारे जग को छोड़ पीछे आई जहाँ से जननी मेरी, मेरी पालिका, हिंद महासागर के बीच नील गगन के नीचे पहने साड़ी ईख की, पहने पर्वत की माला, आई है आकाश से, आई है पाताल से, आई है उस पार से, सपनों के संसार से। यहाँ इसमें वे दिखाती हैं कि कि मॉरिशस का, का, का जन्म कैसे हुआ। तो मॉरिशस में जो जो प्राकृतिक सौंदर्य है, जिस प्रकार भारत भारती में गुप्त जी ने चर्चा की है, तो कुछ इस प्रकार से उन्होंने पिरोने का प्रयास किया है, जो बहुत ही सुंदर ढंग से दिखाया गया है।
शैलेश जी, हमारे मॉरिशस से हिंदी साहित्यकारों के बारे में बात करेंगे तो अभी अ, अरविंद जी ने कहा है कि सोमनाथ बखोरी की एक बहुत ही सुंदर रचना और अनेक साहित्यकारों ने बहुत सारी सुंदर सुंदर रचनाएं की है स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर। चलिए आपके जरिए हम थोड़े से इतिहास में ले चलते हैं।
अवश्य गीतेश जी, इतिहास के बारे में बात करें तो तिथि वगैरह याद करना थोड़ा मुश्किल पड़ जाता है, किंतु स्वतंत्रता से पहले ये तो भली भांति हम लोग जानते हैं कि भारत में उन्नीस में स्वतंत्रता की प्राप्ति हुई, लेकिन उससे पूर्व संघर्ष जारी रहा जारी था। तो उस संघर्ष के समतुल्य मॉरिशस में भी कुछ लोग ऐसे हुए, कुछ कवि कवि हुए, कुछ साहित्यकार हुए जिन्होंने अपनी कलम चलाई। तो उनके अंतर्गत आपको प्राप्त होंगे जयनारायण रॉय जी, हरिनारायण सीता जी, बाद में सोमदत्त बखोरी जी, ब्रजेंद्र कुमार भगत मधुकर जी, मोहनलाल ब्रज मोहन जी, और उनके साथ साथ और ऐसी कई कई कवि हुए हैं, क्षमा कीजिएगा, कई कवि कवयित्री हुए हैं जिन्होंने अपनी लेखनी चलाई। और हिंदी मॉरिशस हिंदी साहित्य के अंतर्गत यदि मातृभूमि के प्रति प्रेम की भावना को उजागर करने की बारी जब आती है तो सोमदत्त बखोरी जी कविता अरविंद जी ने अभी आपके सामने पढ़ी। उसके साथ साथ मोहनलाल ब्रजमोहन जी की कविता है मेरा देश, जो कि हूबहू जयशंकर प्रसाद की बीती हुई भावरी जागरी की कविता जैसी ही है। और एक कविता है उषा। उस कविता में आप देख पाएंगे जो बिंदुएं हैं, जो भावनाएं हैं, समतुल्य हैं, जो कि भारत में स्वतंत्रता संग्राम के अवसर पर संघर्ष के रूप में लिखी जाती थी। तो ये रहा स्वतंत्रता पूर्व। कई ऐसी कविताएं हुई जो स्वतंत्रता पर आधारित थी। पूंजीपतियों के प्रति विरोध की भावना, वही बराबर संघर्ष कलम द्वारा जारी था। लेकिन उसके बाद भी स्वातंत्र्योत्तर कविता के रूप में पूजानंद नेमा जी की कविता आशीर्वाद की कड़वाहट, चुप्पी की आवाज़, अभिमन्यु अनंत जी, मुनीश्वर लाल चिंतामणि जी आदि ऐसे कई कवि हुए। नाम लेंगे तो कुछ छूट भी जाएंगे, लेकिन ऐसे यदि हम देखें तो कई कवि हुए हैं जिन्होंने स्वतंत्रता पूर्व और स्वतंत्रता के बाद भी अपनी लेखनी चलाई स्वतंत्रता के विषय पर।
सलील जी ने एक बहुत ही अच्छी बात कही है कि स्वतंत्रता विषय के पर अनेक हमारे मॉरिशसिया हिंदी साहित्यकारों ने बहुत सारी रचनाएं की है, तो उन सभी साहित्यकारों को हम प्रणाम करते हैं। संभवतः इस कार्यक्रम के ज़रिए हम उन सभी नामों को नहीं ले पाएंगे, लेकिन फिर भी हमारा नमन, हमारा प्रणाम उन लोगों के चरण पर है। इस कार्यक्रम के जरिए उन लोगों के प्रति श्रद्धांजलि अर्पित है जो आज हमारे बीच में नहीं रहे, लेकिन जो है अभी तक उन सभी को नमस्ते, उन सभी को प्रणाम। अरविंद जी, आपकी एक बहुत ही सुंदर रचना है, एक, एक कवि कविता है जिसका शीर्षक है हिंदी ध्रुव। इसके बारे में थोड़ा सा बताइए, ये मिलता जुलता है अ, जो अभी सलील जी ने कहा है।
जी, तो अ, इस कविता के बारे में, या कविता कहूँ या गीत, इसके बारे में बोलना अवश्य ही चाहूँगा। अ, बहुत ही प्रिय कविता है या गीत है। स्वतंत्रता जब हमें मिली, उसमें हिंदी का जो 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 योग्यता है, जो योग्यता हिंदी ने दी है स्वतंत्रता के लिए, वह अद्वितीय है। ये सभी को पता है कि कैसे विष्णु दयाल भाइयों ने अ, हस्ताक्षर कराकर अ, लोगों को मतदान देने का अवसर प्रदान किया था। तो उसके बाद हिंदी विश्व में, मॉरिशस में हिंदी का स्थान क्या बना, हिंदी अ, हिंदी आज मॉरिशस में इतना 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 अपना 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 वर्चस्व, उसका वर्चस्व इतना बढ़ गया कि आज हिंद महासागर में मॉरिशस एक हिंदी ध्रुव के समान है। इसी विचार को लेकर यह कविता प्रस- मैंने लिखने का प्रयास किया था और सौभाग्य से ग्यारहवें विश्व हिंदी सम्मेलन में जो मॉरिशस में, में लगा था, उसमें यह कविता उस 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 क- उस सम्मेलन का गीत बन गया था।
हम्म। अच्छा, अभी हाल में ही फिजी में विश्व हिंदी सम्मेलन हुआ, लेकिन उससे पहले मॉरिशस में हुआ था विश्व हिंदी सम्मेलन, तो उसी अवसर के बारे में आप बात करें।
जी।
क्या बात है।
जी, और और यदि आप कहें तो
ज़रूर ज़रूर हम सुनना चाहेंगे कि अभी हाल में ही विश्व हिंदी सम्मेलन के अवसर पर अ, जो मॉरिशस में हुआ था, तो उस अवसर पर अरविंद निकेत सिंह की एक कविता गीत के रूप में उस सभागार में अ, सुनने को मिला हम सबको। तो या फिर गा के सुनाएंगे या फिर बोल के सुनाएंगे, कोई भी मंच आपका है।
नहीं नहीं, गा के तो नहीं सुना पाऊंगा, बल पर बोल के सुनाता हूँ। स्वागत है स्वागत है हिंदी के इस ध्रुव में आपका स्वागत है, जहां कूट कूट के पत्थर कुंदन उपजाया, जहां श्रद्धा की गंगा से शिव को नहलाया, जिस भूमि पर पुरखों ने रखा हिंदी को संजोकर, जहां बैठकर मंदिर ने जोड़ा शब्द में मूल्य पिरोकर, जिस धरती को कहती दुनिया दूजा भारत है, हिंदी के इस ध्रुव में आपका स्वागत है। जिस माटी ने हिंदी को की उन्नति को है ठानी, जिस माटी ने हिंदी की उन्नति को है ठानी, जो भारत का सहचर है विश्व अभियानी, जहां शिक्षालय, सचिवालय और हिंदी प्रचारिणी, गांधी टैगोर के ज्ञानालय, गीत और तरंगिणी, जहां हिंदी के अभिमन्यु का माथा अनत है, हिंदी के इस ध्रुव में आपका स्वागत।
स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर यह खास कार्यक्रम आधारित आप लोगों के लिए। अगर स्वतंत्रता के बारे में बात करें तो स्वतंत्रता सिर्फ यहीं पे रुकती नहीं है, बल्कि स्वतंत्रता के साथ-साथ एक स्वाधीनता की भावना भी आती है, आगे बढ़ने की भावना भी आती है, परिवर्तन की भावना आती है। तो वशिष्ठ जी, हम सब कवि कविता पढ़ते हैं, पुस्तक खरीद कर पढ़ते हैं या फिर इंटरनेट में पढ़ते हैं, लेकिन आपने दो कदम, कह सकते हैं दो कदम आगे बढ़कर कविता को लिखित रूप में नहीं, इंटरनेट में नहीं, बल्कि आपने एक वीडियो बनाया। आपकी कई कविताएं जो है वीडियो के रूप में उपलब्ध है, तो इस परिवर्तन के बारे में बताइए।
ये परिवर्तन शायद ज़रूरी है, क्योंकि देखिए पुराने ज़माने में ज्ञान अर्जित करते थे कागज़ से, उसके बाद इंटरनेट आया, उसके बाद जिस गति से चीज़ें बदलती रही है वो उस गति अ, के साथ अगर हम कदम से कदम मिलाकर नहीं चलेंगे तो हम बहुत पीछे रह जाएंगे। आजकल कोई एक वीडियो बना देता है, हम देख सकते हैं एक सप्ताह में मिलियंस व्यूज़ हो जाता है, ठीक है। तो उसमें एक विशेष ऑडियंस होता है उसका, और काफ़ी आसान भी है, कोई भी कहीं भी अपना मोबाइल लेकर वीडियो देख सकता है किसी भी समय। तो हमें उस ऑडियंस को टारगेट करना, इस विचार से मुझे लगता है कि हमें हिंदी साहित्य को उस दिशा में ले जाना होगा जो जिससे पाठकों को या दर्शकों को आसानी हो सके, जितने भी मटेरियल्स हम अ, उनके लिए बना रहे हैं उनको प्राप्त हो।
एक तरफ से तो जैसे सलील ने कहा कि रुचि पैदा करनी चाहिए, तो एक तरह से एक माध्यम है वीडियो के जरिए हम बच्चों को इन कविताओं की ओर आकर्षित करें। तो समय सीमा को उसका सम्मान करते हुए, पार न करते हुए अभी इस कार्यक्रम के अंत तक तो पहुंच गई है। लेकिन आप लोगों की, क्योंकि आप लोग युवा कवि है, तो आप लोगों की स्वरचित स्वतंत्रता पर आधारित कविता हम सुनना चाहेंगे। अरविंद जी, आपसे शुरू करते हैं।
रितेश जी, मैं एक एक दो पंक्तियाँ ही सुनाना चाहूँगा। आज़ादी महोत्सव था आज़ादी का, महोत्सव था आज़ादी का, छुटकारा था यह मजलूमों का। इसी खुशी में सोया था मैं देर रात को चैन से, लहरा था परचम क्योंकि आसमान में मेरा पहली बार। पर सुबह को जब मैं उठा तो पाया जंजीरों में वापस जकड़ी अपनी एड़ियाँ। बस इसको यहीं पर समाप्त करना चाहूँगा ताकि मेरे मित्रों को अवसर मिले।
बिल्कुल बिल्कुल, स्वतंत्रता के अवसर पर वशिष्ठ जी, आपकी स्वरचित हिंदी कविता।
जी, एक कविता है सलामी, मैं दो तीन लाइन पढ़ता हूँ। मौके सलामी के मिल जाएंगे बंदे, देख ध्यान से हर सरहद पे देश के सिपाही खड़े। तेरे उठने से पहले कोई तेरा कचरा उठा ले जाता है, तेरे बच्चे का हाथ पकड़ के कोई उसे लिखना सिखाता है। मंजिल पर ठीक से पहुंच सके कोई रास्ता पार कराता है। बीमारों के इलाज को किसी ने अपना धर्म बनाया है। शायद भूल गया तू घर बार इनके भी है। मौके सलामी के मिल जाएंगे बंदे, देख ध्यान से हर सरहद पे देश के सिपाही खड़े।
ये तो कोरोना काल की याद दिला गई, जब अब कोरोना महामारी छाई हुई थी तो कई सरहद पर या फिर हॉस्पिटल पर पुलिस लोग काम कर तैनात थे हमारी सुरक्षा के के लिए। सलील जी, आपकी स्वरचित हिंदी कविता।
मैं भी आंशिक रूप में पढ़ना चाहूँगा। संघर्ष, बलिदान और पसीना अब भी रगों में बहता है। मिश्रण यह अनोखा भूला नहीं मैं आज भी, जब हिंदी बनी हस्ताक्षर और देश बना स्वदेश। कंधे पर ढो रखा है मैंने उस महाकुंभ को, सींच रहा हूँ बूंद बूंद अंकुरित उन बीजों को, बस साथ चाहिए उन किसानों का।
क्या बात है,
संघर्ष जारी है।
बहुत बढ़िया।
धन्यवाद।
संघर्ष अभी जारी है, विकास और है। कहा जाता है कि पाई है मुट्ठी भर जमीन, पाई है मुट्ठी भर जमीन, अभी तो सारा जहां बाकी है। स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर आप लोग आए, हिंदी साहित्य नामा कार्यक्रम में आप लोगों ने भाग लिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
आपको धन्यवाद।
चलिए दर्शकगण, आप लोगों ने इस- हमारा साथ दिया, इस कार्यक्रम का पूरा पूरा लाभ उठाया। जरूर आप लोगों से ये कहना चाहेंगे, स्वतंत्रता के बाद जो टिकाव है, टिकाव की भावना है, जो टिकता है वह आगे बढ़ता है। तो इसी अवसर पर दुष्यंत कुमार की कविता आप लोगों के सामने मैं अर्पित करके इस कार्यक्रम को अंत कर रहा हूं कि कहते हैं कि हो गई है पीर पर्वत सी पिघलनी चाहिए, इस हिमालय से कोई गंगा निकलनी चाहिए। आज यह दीवार पर्दों की तरह हिलने लगी, आज यह दीवार पर्दों की तरह हिलने लगी, शर्त थी लेकिन कि ये बुनियाद हिलनी चाहिए। हर सड़क पर, हर गली में, हर नगर में, हर गांव में हाथ लहराते हुए हर लाश निकलनी चाहिए। सिर्फ हंगामा खड़ा करना मेरा मकसद नहीं, मेरी कोशिश है कि ये सूरत बदलनी चाहिए। मेरे सीने में नहीं तो तेरे सीने में सही, हो कहीं भी आग, लेकिन आग जलनी चाहिए, आग जलनी चाहिए।